स्वागत है दोस्तों आप सभी कहाँ हमारी यूटूब चैनल करियर कपैमेंसे में जहाँ हम देते हैं जानकारी आपको करियर और इंप्लाइमेंस से जड़ी, तो करियर इंप्लाइमेंसे जुड़ी। यह वीडियो है Fino Payment Bank के उपर Fino Payment Bank Limited क्या होते हैं Payment Banks साथ ही समझेंगे क्या Services देते हैं यह किस तरीके से Market में Exist रते हैं और क्या Opportunity मिल सकती है आपको यहां और Currently क्या Hiring चल रही है सारा कुछ इस वीडियो में तो जैसा कि हम डिसकस कर चुगे हैं लास्ट वीडियो में Small Finance Bank के उपर तो यह वीडियो है Payment Banks के उपर तो Basically जब Small Finance Bank बनाने के बाद भी RBI की या पूरे Country की Requirement of Banking Fulfill नहीं हो पा रही थी तब उन्होंने Decision लिया कि हमें कुछ Payment Banks भी बनाने चाहिए अब Payment Banks क्या होते हैं इसका एक Very Simple Concept है कि Payment Banks can do All the Activity of Banking यानि कि Payment Banks सभी Banking वाली Activity कर सकते हैं Accept Risk Activity यानि कि सिर्फ वो Loan नहीं दे सकते बाकी सारी Activity of Banking वो कर सकते हैं तो अब बाकी क्यों एक्टिविटी कौन से आती हैं? यानि कि Deposits लेना, उसके अलावा Fund Transfer की सर्विस देना, Mutual Funds की सर्विस देना, Insurance की सर्विस देना, Bank Branch में Deposit को Receive करना या Withdrawal की सुविदा देना, ATM की सुविदा देना बट हाँ, Loan सुविदाएं नहीं यानि कि Payment Banks किसी को भी Loan नहीं दे सकते अब Payment Bank बनाने के पीछे आरिवाई को जो Clear Objective है वो ये कि जो Transaction से Related जो Cost थी यानि कि अगर पहले देखें आप तो आज से कुछ साल पहले अगर आप अपना Card कहीं Swipe करते तो उस पर वो 2% आप से Fixed Charges मांगते थे मर्चंट इसके अलावा आपके जो A.P.T.M. या जी पे या गूगल पे इस तरह के कोई Apps भी इतने मार्केट में popular नहीं थे अगर आप debit card यूज करते थे या credit card यूज करते थे तो आपको heavy charges भी पड़ते थे तो ऐसे charges को remove करने के लिए और bank को उपर transaction का burden करने के लिए payment banks को license दे दिये अब RBI ने ये license 2016 में issue किये और इसमें first 10 to 12 banks ऐसे थे जो की payment bank बने इनकी लिस्ट है Airtel Payment Bank Limited, Indian Post Payment Bank Limited, Fino Payment, Paytm, Gio और NSDL तो टोटल ये 6 companies थी जिनको की payment bank का license सबसे पहले मिला तो अब वापिस आते हैं Fino Payment Bank के ओपर तो Fino Payment Bank ने 2017 में अपना business start कर दिया था और 2022 के जो results है उसके according Fino की current market net worth 2000 करोड की है यानि कि 2000 करोड का currently इनका net asset value हो चुकी है last financial year 2021-22 में इन्होंने 41 करोड का profit भी generate किया है जिसमें की 1000 करोड का net इन्होंने business किया है इनका जो business बढ़ रहा है basically branches नहीं खोलते ये outlet खोलते है outlet यानि कि currently जो करियाना store या दूसरे कोई भी एटल या net worth telecom के recharge के जो stores होते है या कोई भी छोटे बड़े regional level पर या ग्रामीड छेत्रों में जाकर के वहाँ पर जो shops होती है उन shops को वह outlet खोलने का license दे देते है तो basically जो फीनो का कोई भी agent बन सकता है इन agents को merchant कहा जाता है और इनको outlet की सुविधा दे दी जाती है अब करना यह होता है या कि इसमें यह किया जाता है कि उन्हीं की दुकान में company कुछ दो चार board लगाती है उन्हें एक system provide करती है एक micro ATM box provide किया जाता है उसके अलावा kit और other सुविधाएं दे दी जाती है और उसके उनसे कुछ security deposit और policies फिल करवा लेती है कंपनी एक agreement हो जाता है और जो किराना store वाला है वो बन जाता है merchant उसके बाद वो as a banker अपने छेतर में काम करता है deposits लेता है withdrawal भी देता है नई accounts खोलता है और cash handling charges वसूल करता है all over India आज की date में 7,45,000 outlets यानि की merchant active हो गए है all over India branches की बात करें तो main branches के वल 54 है हलाकि इने branches की उतनी requirement होती नहीं है इसके अलावा इनकी 130 customer service point भी है फीनो में hiring किस तरह की होती है या क्या काम करना पड़ सकता है आपको वहाँ पर इसको समझने के लिए हमें समझना होगा फीनो क्या services देता है या क्या product उनके पास है फीनो जिन product में deal करता है बेसिकली job भी उसी से related होगी तो सबसे पहला इनका जो product है saving bank account, current account इसके अलावा cards issue करता है फीनो की अपनी app भी है, UPI service भी है, fast tech products भी है, insurance में भी deal करते है इसके अलावा micro ATM की सुविदा है, customer service points भी है और total 54 branches भी है अपोचुनटी निकल के आएगी वो इसी में से आएगी तो जैसा कि फीनो का business model सिर्फ deposit receive करना है और cash handling charges को charge करके अपने customer से income कमाना है, तो आपका जो job profile रहेगा इस company में वो basically inward को maximize करना होगा, तो यानि कि अगर आप यहाँ पर sales executive की job लेते हैं या कोई दूसरी तरह की भी basically customer relationship manager की job लेते हैं तो ultimately जो आपका जो work रहेगा वो fixed deposit, recurring deposit और company में आने वाले inward को maximize करना होगा तो जैसा कि फीनो लेंडिंग्स नहीं करते यानि कि loan नहीं देते तो definitely इसमें disbursement और collection से related कोई खास work है नहीं जो basically profile रहेगी वो या तो digital रहेगी या फिर deposits को maximize करने की रहेगी यानि कि deposits लेकर के यानि वेरियस स्कीम और account खुलवाने, current account, saving account उसके अलावा जो बड़ी companies होती हैं उनको cash handling की facility देना इस तरह के इसमें jobs रहेंगा तो पहली चीज तो यह फीनो की most probably vacancies होती है वो उनके HR Facebook पर post कर देते हैं तो पहला सोर्फ तो यह हो गया कि आप Facebook पर जितनी भी vacancies निकल रहे हैं उनको regularly check out करिए तरीका यह है कि Facebook पर जाकर कि फीनो payment bank limited लिखिए और आपको कुछ posts दिखाएंगी जो latest post होंगी उनी पर जाक करके आपको क्लिक करके यह चेक करना है कि यह post कब डाली गई है किस HR की तरू डाली गई है mail ID अगर मिलती है तो अपना resume mail कर दीजिये दूसरा तरीका है directly approach करना तो फीनो के branches पर जाकर के वहां आप regional HR को approach कर सकते हैं अपना resume वहां submit कर सकते हैं और कोई भी जो vacancy निकलेगी उसको initially accept कर लीजिए बात में आप internal job promotion के थुरू एक particular job से या एक particular job type से निकल करके दूसरी type में आ सकते हैं वहां पर भी अचार regular post करते रहते हैं आपको कुछ particularly HR की profile को follow कर लेना है जो की FinoBank से related है इसके अलावा noki.com और monster.com पर भी आपको current vacancies मिल जाएंगी एक और जो major तरीका है वो है इसकी websites पर directly अपना resume upload करने का तो जिहां यहां facility दी हुई है इनकी खुद की websites पर चली चल कर देखते हैं कि यह कैसे होगा करियर का option आ रहा है तो करियर के option में तीन चीज़ें दिखाई जा रही है opportunities at Fino, life at Fino, pupil at Fino तो opportunities at Fino पर click करेंगे तो जैसे हम opportunities at Fino पर click करते हैं यहां पर windows आगे की तरफ खुल जाती है और यहां नीचे एक दम last में जा करके देखेंगे तो यह आपको दिखाए देगा apply now जी हां यह apply now का जो section है यहां पर आपको अपनी details fill करनी है तो मैंने बढ़ दिया है किसी का नाम उसकी बाद मैंने यहां पर departments select करना है तो मैं किस तरह के departments related या job देख रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ bank की sales related तो इस तरह के से मैंने bank sales related कर दी tag अगर इसके अलावा भी आप कोई देख रहे हैं तो यहां पर देखें options आ रहे हैं particular department के bank business technology central operations administration corporate finance digital and innovation group human resource legal market products and all others ठीक है चलिए product की job select कर लेते हैं यहां पर अपना mobile number बढ़ देते हैं resume upload तो अपनी अपने system से resume को upload कर दीजिए तो चलिए मेरे पास यह एक keyword list पड़ी है तो मैंने इसको यहां पर कर दिया है upload ओके अब नीचे आ गया है यह submit का button तो जैसी मैं submit करूंगा मेरा resume यहां पर submit हो जाएगा और मुझे confirmation भी आ जाएगी आप चाहे तो Fino में अपने आपको as a merchant भी register कर सकते हैं अगर आपका कोई shop या कोई दूसरा business है तो आप यहां जा करके खुद को register कर सकते हैं और Fino की agency ले सकते हैं तो यह था तरीका Fino payment bank से connect होने का तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो के लिए थैंक यू सो मच